हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने graphic designing channel Simplified Tuts पर। मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर Ashish Rastogi और आज मैं CorelDRAW के अंदर आपको एक बहुत ही बढ़िया सी एक टॉपिक पे आपको मैं डिस्कस करने वाला हूं। आज हम बात करने वाले हैं कि हम CorelDRAW के अंदर पीडीएफ किस तरीके से बनाते हैं। देखिए, पीडीएफ को बनाने के तरीके तो बहुत सारे हैं, बट हमारा पर्पस भी सॉल्व होना चाहिए। पीडीएफ को हम लोग प्रिंटिंग पर्पस से ही बनाते हैं, जहाँ पे हमको आ, उसको मशीन में भेजना होता है प्लेट बनने के लिए। आ, और पीडीएफ को हम लोग अगर हमें किसी को भेजना है या अगर हम किसी वेबसाइट पे लगानी है पीडीएफ कि वहाँ पे लोग देख सकें ओपन करके, तो वो भी पीडीएफ बनती है, बट उसका प्रोसेस थोड़ा सा अलग होता है। ठीक है, तो आज हम लोग इन सभी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिर हम लोग CorelDRAW से पीडीएफ को किस तरीके से बनाते हैं और उसको हमें अगर प्रिंटिंग के लिए भेजना हो या बनाना हो तो वो हम कैसे बनाते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल दबा करके हमारे यूट्यूब परिवार का हिस्सा बनिए, ताकि मैं यहाँ पर जो भी अपनी नॉलेज शेयर करता हूँ, जो भी कुछ मैंने आज दस सालों में सीखा है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, उसके लिए कोई चार्ज नहीं है। यही सब चीज़ें आपको सिखाने के लिए बहुत बड़े और महंगे इंस्टीट्यूट्स होते हैं जो कि वहाँ पे आपसे लाखों रुपए की फ़ीस चार्ज करते हैं, बट मैं यहाँ पर आपको ये सभी चीज़ें एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा रहा हूँ। तो सिंपली केवल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली अपडेट्स वीडियो की वो आपको मिलते रहें। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और आज हम बात करने वाले हैं इन पॉइंट्स के ऊपर। सबसे पहले हम बात करेंगे पीडीएफ और प्रिंटिंग प्रोसेस के ऊपर कि हम प्रिंटिंग के लिए जो बनाते हैं पीडीएफ वो कैसे बनाते हैं, या फिर अगर हमको पीडीएफ बनानी है वेब के लिए तो कैसे बनाते हैं। हम लोग पीडीएफ में इमेजेस को किस तरीके से कंप्रेस करते हैं, अगर पीडीएफ के अंदर कोई फॉन्ट का इशू आ रहा है तो वो हम कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं ताकि हम कहीं भी अगर फाइल भेजें तो फॉन्ट का इशू ना आए, और अगर हमें पीडीएफ में प्रोटेक्शन लगानी है तो फिर हम किस तरीके से पीडीएफ को बनाते हैं। तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि अगर हमें पीडीएफ बनानी है प्रिंटिंग के लिए तो किस तरीके से बनाते हैं। तो देखिए, उसके लिए मैं यहाँ पर एक फ़ाइल ओपन कर लेता हूँ। आ, मेरे पास एक फ़ाइल पड़ी हुई जो कि मैंने डिज़ाइन की थी। ठीक है, मेरे पास ये एक ब्रोशर है जो कि मैंने बनाया था, तो ये मैंने ओपन कर लिया है और मैं यहाँ पे आपको सिखाऊंगा कि हमें पीडीएफ को किस तरीके से एक्सपोर्ट किया जाता है। तो देखिए, पीडीएफ को एक्सपोर्ट करने के लिए मेरे पास तीन तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि हम यहाँ पे जो आपको स्टैंडर्ड टूल बार पे जो आपको पीडीएफ एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, मैं यहाँ पर क्लिक करूँ और अपनी पीडीएफ को एक्सपोर्ट कर दूँ। ठीक है, दूसरा ऑप्शन हमारे पास ये है कि उसी के जस्ट बगल में यहाँ पर देखिए आपको एक एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, हम यहाँ पे क्लिक करें और जहाँ पे आपको सेव एज टाइप दिख रहा है यहाँ पे हम जा कर के पीडीएफ को चूज़ कर लें। ठीक है, पीडीएफ को चूज़ कर लें। और हमारे पास तीसरा ऑप्शन है कि हम फाइल मेनू में जाएं और यहाँ से भी हम जा कर के पब्लिश टू पीडीएफ, जो कि हम यहाँ से कर रहे थे पब्लिश टू पीडीएफ, ये कर सकते हैं। और या फिर हम यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, जो कि हमने उसके जस्ट बगल में हमने यहाँ से यहाँ से कर रहे थे। ठीक है, वैसे आप पीडीएफ को सेव एज से भी बना सकते हैं, जैसे कि हम लोग फाइलें सेव एज करते हैं तो वहाँ से भी आप चाहो तो क्रिएट कर सकते हो। सिंपली आपको अपना जो है अपना जो सेव एज टाइप होता है वो आपको चूज़ करना पड़ता है पीडीएफ फॉर्मेट में। पीडीएफ फॉर्मेट का I think आप लोगों को फुल फॉर्म पता होगा, पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ, इसका आंसर मैं आपको दे दूंगा वीडियो के एंड में। आ, देखो, जब भी हम लोग किसी प्रिंटिंग के लिए पीडीएफ को बनाते हैं तो चूँकि अगर हमको प्रिंटिंग के लिए बनाना है तो मीन्स अगर हमने जो फाइल क्रिएट की है वहाँ पे जो हमने कलर प्रोफाइल इस्तेमाल की है वो हमने सी एम वाई के इस्तेमाल किया होगा, क्योंकि जो हमारी मशीन्स पे जो हमारे कलर चलते हैं वो चलते हैं cyan, magenta, yellow and black. तो उसको लिए हमने यहाँ पे सी एम वाई के यहाँ पे हमने फॉर्मेट लिया होगा। तो जो अगर हमको प्रिंटिंग के लिए फॉर्मेट बनाना है तो हम जो पीडीएफ बनाएंगे वो भी सी एम वाई के के लिए ही बनाएंगे। तो मैं यहाँ से जाके एक्सपोर्ट करता हूँ और आपको सिखाता हूँ कि कैसे बनेगा। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे देना पड़ेगा फाइल का नाम। तो मैं यहाँ पे देता हूँ फाइल का नाम माई पीडीएफ टेस्टिंग फाइल। ठीक है, और यहाँ पे देखिए सेव एज टाइप में ऑटोमेटिकली यहाँ पे पीडीएफ चूज़ होकर के पहले से ही आ रहा है, वो हमको नहीं चूज़ करना है। उसके बाद देखिए हमको यहाँ पे जाना है सेटिंग ऑप्शन में। हम जैसे सेटिंग में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे ये एक डायलॉग बॉक्स ओपन होकर के आ जाएगा और हमें अपना सारा काम इसी डायलॉग बॉक्स से ही करना है। सबसे पहले हम आ जाते हैं जनरल टैब के ऊपर और यहाँ पे हमसे पूछता है एक्सपोर्ट रेंज। मान लीजिए अगर हमने मल्टीपल फाइल्स बनाई हैं, पेज टोटल हमने बनाए हैं दस पेज अपने किसी बुक के अंदर और उसके अंदर मुझे अपने दसों पेज अपने पीडीएफ में शामिल करने हैं, तो वो उसके लिए हम यहाँ पे चूज़ करेंगे करंट डॉक्यूमेंट। मीन्स उस डॉक्यूमेंट में जितने भी पेजेस हैं वो सारे के सारे मेरे डॉक्यूमेंट में एक्सपोर्ट होंगे। सेकंड देखिए यहाँ पे ऑप्शन है डॉक्यूमेंट का, तो वो यहाँ पे हमें ऑप्शन दे रहा है कि how to make PDF या how to how to make PDF या ग्राफिक डिजाइनिंग वन सीडीआर। ये यहाँ पे हमें दो ऑप्शन इसलिए दे रहा है क्योंकि मेरे प्रेजेंट टाइम में दो फाइल्स ओपन है, तो वो यहाँ पे दिखा रहा है कि आपको दोनों फाइलों के पीडीएफ बनाने हैं या सिंगल फाइल का पीडीएफ बनाना है। तो अगर हम डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो हमको यहाँ पे मल्टीपल जितनी भी हमारी ओपन फाइल्स हैं उसका मुझे यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा। करंट पेज का मतलब है कि जो करंट टाइम में हमने पेज सेलेक्ट किया हुआ है, जैसे यहाँ पे देखिए मैंने पेज वन को सेलेक्ट किया हुआ है, तो अगर मैं अपना पीडीएफ एक्सपोर्ट करके यहाँ पे करंट पेज ले लूँगा तो सिर्फ पेज वन का ही मेरा पीडीएफ बनेगा, पेज टू उसमें शामिल नहीं होगा।
और यहाँ से हम चाहें तो अपने मन मुताबिक पेजेस ले सकते हैं। मान लीजिए मेरी 10 फाइल का मेरा डॉक्यूमेंट है और उसमें से मेरे मुझे केवल 2, 4 एंड 6 पेज को ही शामिल करना है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 2, 4, 6। तो उन 10 पेज की फाइल में से मुझे केवल 3 पेज ही पीडीएफ में मिलेंगे, 2, 4 एंड 6। तो उस तरीके से हम यहाँ से बना सकते हैं। खैर मैं यहाँ पे करंट डॉक्यूमेंट ले लेता हूँ क्योंकि मेरे पास सिर्फ 2 ही पेज बने हैं मेरी फाइल के अंदर और मुझे दोनों ही पेज अपने पीडीएफ में एक्सपोर्ट करने हैं। तो मैं यहाँ से करंट डॉक्यूमेंट लूँगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है पीडीएफ प्रेजेंट का। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो डिफ़ॉल्ट आपका यहाँ पे लिख करके आ रहा है current setting not saved, but हमको यहाँ से क्या चूज़ करना है, C M Y K. C M Y K हम क्यों चूज़ करेंगे? क्योंकि हमको ये जो पीडीएफ बनानी है वो प्रिंटिंग के पर्पज़ से बनानी है। अगर हम प्रिंटिंग के पर्पज़ से नहीं बना रहे हैं फाइल को तो फिर आप किसी भी फॉर्मेट में इसको सेव कर सकते हैं, आप आरजीबी में भी सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आपको जो डिस्प्ले होंगे, जो स्क्रीन पे जो, जो डिस्प्ले होंगे वो आरजीबी डिस्प्ले होगा, लेकिन उसके लिए आपको अपने डॉक्यूमेंट में भी आरजीबी कलर यूज़ करने होंगे, तभी आपके प्रॉपर कलर आपके पीडीएफ में डिस्प्ले होंगे, अदरवाइज कलर वेरी हो जाएंगे। तो मैं यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ सी एम वाई के, और यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन दिया है कॉम्पिटेबिलिटी का। मेरे पास यहाँ पे कई ऑप्शन है, डिफ़ॉल्ट यहाँ पर है ए डैश वन बी का ऑप्शन, ठीक है। तो हम चाहें तो अगर यहाँ से हमें एक्रोबेट डी सी या अगर हमें लोअर वर्जन एक्रोबेट 9 में अपनी फाइल को ओपन करना है तो वो भी हम यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ से डिफ़ॉल्ट ही लेके चल रहा हूँ A dash one B. Second यहाँ पे टैब दिया है कलर का। कलर में देखिए यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन दिया है use document colour setting, means जो कलर सेटिंग मेरे डॉक्यूमेंट में अप्लाइड है वही यहाँ पे आनी चाहिए। लेकिन हम यहाँ से चूज़ करेंगे, अगर आपके में यहाँ पर आरजीबी दिखा रहा है या नेटिव दिखा रहा है तो फिर हमको चूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे सी एम वाई के, क्योंकि हम अपना आउटपुट कलर सी एम वाई के ही चाहते हैं, इसलिए हम आउटपुट कलर में सी एम वाई के इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। एम्बेडेड कलर प्रोफाइल को हम यहाँ से टिक रहने देंगे, इसमें हम कुछ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया हुआ है ऑलवेज ओवर प्रिंट ब्लैक का। प्रेजेंट टाइम में ये मेरा डी सेलेक्ट है, लेकिन हमें इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा, क्या होता है ओवर प्रिंट ब्लैक से? देखिए ओवर प्रिंट ब्लैक से हमको ये हेल्प मिलती है कि अगर हमने कोई बैकग्राउंड दिया हुआ है अपने डॉक्यूमेंट में, उसका मान लीजिए मैंने कलर दे दिया है येलो और उसके ऊपर मैंने कुछ ब्लैक से टेक्स्ट लिखा हुआ है, तो अगर हम इसको यहाँ पे टिक कर देंगे और अगर अपनी हम फाइल भेजेंगे प्रोसेस के लिए, सीटीपी के लिए, ठीक है, कंप्यूटर टू प्लेट, जहाँ पे हमारी प्लेट्स बनती हैं प्रिंटिंग से पहले मशीन पे लगाने के लिए, तो यहाँ पे अगर ये ऑप्शन टिक रहेगा तो जो मेरा टेक्स्ट लिखा हुआ है वो बैकग्राउंड में अपना कट नहीं छोड़ेगा, मतलब वहाँ पे वो वाइट स्पेस नहीं छोड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर ये अनटिक है तो फिर जब प्रिंटिंग होगी तो वहाँ पे फिर हमारा मिस रजिस्ट्रेशन हो सकता है। जो मेरा कलर है प्रिंटिंग के समय वो अपना रजिस्ट्रेशन को अगर हल्का सा भी मिस करेगा तो वहाँ पर वो कलर को हमारा जो है दिखाई देगा, वहाँ पे हमारा एक वाइट कलर दिखाई देगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे हमेशा ओवर प्रिंट ब्लैक को यहाँ से ऑन रखते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टैब के ऊपर, डॉक्यूमेंट के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले चीज़ दिया है ऑर्डर का। तो यहाँ पे हम ऑर्डर में अपना कोई भी नाम डाल सकते हैं, कुछ भी यहाँ से लिख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है Ashish इंटरप्राइजेस, तो मैं यहाँ चाहूँ तो इसको नाम बदल सकता हूँ। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ Simplified Tuts, ठीक है। और उसके बाद में ये चीज़ें मुझे सारी ऐसी की ऐसी रखनी, मुझे नहीं चेंज करनी है। उसके बाद आ जाते हैं हम ऑब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है। ऑब्जेक्ट में यहाँ पे सबसे पहले दिया है कंप्रेशन। कंप्रेशन में आपको यहाँ पे दिया है जिप फाइल, जेपीजी या नन। तो अगर हमने यहाँ से ले लिया है जेपीजी, तो जेपीजी में क्या होता है कि अगर हमने अपनी पीडीएफ के अंदर इमेजेस का इस्तेमाल किया हुआ है, जेपीजी इमेजेस का इस्तेमाल किया हुआ है, तो उसकी क्वालिटी हमें कितनी हाई या कितनी लो रखनी है, तो वो हम यहाँ से इसको सेट कर सकते हैं इस स्लाइड बार के थ्रू। अगर हम इसको जितना लो कर देंगे तो जो मेरा इमेज का साइज़ है वो बहुत ज़्यादा कंप्रेस हो जाएगा, जिसके रिजल्ट में क्या मिलेगा, जो मेरा पीडीएफ का साइज़ है वो भी छोटा हो जाएगा, लेकिन हमारी इमेजेस थोड़ी सी ब्लर्ड हो जाएंगी, पिक्सलेट हो जाएंगी। तो अगर आप देख लो कि आपको किस तरह की इमेजेस आपको अपना आपको अपना पीडीएफ किस पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करना है, लेकिन अगर आपको प्रिंटिंग के लिए इस्तेमाल करना है तो फिर आप यहाँ पे इसको हंड्रेड परसेंट रखोगे, हाई पे रखोगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डाउन सैम्पलिंग के ऑप्शन दिए हुए हैं, colour, grey scale and monochrome. यहाँ पे सभी में डीपीआई पड़ा हुआ है, डिफ़ॉल्ट 300 डीपीआई पड़ा है। अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट को क्रिएट करते समय डीपीआई में 200 या 150 या 250 लिया होगा, ठीक है, तो यहाँ पे फिर आपको वो डीपीआई यहाँ पर शो करेगा। तो वहाँ पे आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। प्रिंटिंग के लिए आपको देना है 300 डीपीआई। तो मेरे पास यहाँ पहले से लिख करके आ रहा है, अगर आपके में लिख करके नहीं आ रहा है तो फिर आप दे सकते हो 300 डीपीआई को। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है export all text as curve, ठीक है। इसका क्या काम है, अगर हम अपना पीडीएफ बना रहे हैं और मैंने उसमें कुछ फॉन्ट्स का इस्तेमाल किया है, फॉन्ट्स इंग्लिश के भी हो सकते हैं, फॉन्ट हिंदी के भी हो सकते हैं, फॉन्ट उर्दू के भी हो सकते हैं या किसी और लैंग्वेज के भी हो सकते हैं। तो जब अपना फाइल हम एक्सपोर्ट कर देंगे पीडीएफ में और वो फाइल जब प्रिंटिंग में जाएगी तो वहाँ पे अगर वो फाइल इंपोर्ट की जाएगी वापस सिस्टम पे प्रोसेस के लिए तो फॉन्ट मिस्ड करेंगे, क्योंकि जो फॉन्ट मेरे पास इंस्टॉल है हो सकता है वो फॉन्ट वहाँ के सिस्टम पे ना इंस्टॉल हो उनके पास में, तो वो फॉन्ट वहाँ पे मिसिंग हो जाएगा। इसके लिए बचने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम टिक कर देंगे कि export all text as curve, means जो मेरा जितना भी इसमें टेक्स्ट यूज़ हुआ है वो सारा का सारा कर्व्ड हो जाएगा, वो टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ खो देगा अपनी, ताकि जो मेरा जो प्रिंटिंग में जो मेरा फॉन्ट मिसिंग का इशू आ रहा है वो ना आए, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे आप क्या करोगे, टेक्स्ट एज कर्व कर दोगे। उसके बाद आ जाते हैं हम प्री प्रेस के ऊपर।
प्री प्रेस में देखिए यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन दिया है ब्लीड का। ब्लीड का मतलब क्या होता है कि जो अगर हमको मार्जिन छोड़ना है अपने डॉक्यूमेंट से अलग चारों तरफ, ठीक है। ब्लीड के बारे में मैंने आपको अपने जो मैंने एक वीडियो बनाया था विजिटिंग कार्ड Tutorial का, वहाँ पे मैंने आपको समझाया हुआ था, तो वो वीडियो आप मेरा देख लो, तो ब्लीड के बारे में आप अच्छे से समझ जाओगे कि क्या होता है। तो यहाँ पे मान लीजिए मुझे यहाँ पे स्पेस देना है 0.5 का, तो यहाँ पे मैंने 0.5 सेंटीमीटर का स्पेस दे दिया है ब्लीड के रूप में, ठीक है। और यहाँ पे हमको ये क्रॉप मार्क ऑन रखना है ताकि जो भी मेरे आ, अभी आपको जब मैं पीडीएफ एक्सपोर्ट करूँगा तो वहाँ पे आपको दिख जाएगा कि क्रॉप मार्क का क्या यूज़ होता है, ठीक है। क्रॉप मार्क का बेसिकली हम लोग इस्तेमाल करते हैं जब मेरा पीडीएफ एक्सपोर्ट होगा और जब वो प्रिंट हो जाएगा पेपर के ऊपर, तो वहाँ पे हमको एक मार्क मिलेगा कटिंग करने के लिए, ताकि जो भी मेरा मशीन पे जो कि कटिंग का काम कर रहा है उसको वो मार्क दिखाई दे और वो उसी मार्क से ही अपना कटिंग कर ले, ताकि मेरा जो डिज़ाइन है वो डिस्टर्ब ना हो, ठीक है। तो यहाँ से हम चाहें तो क्रॉप मार्क दे सकते हैं। अगर हमको अपनी एक्सपोर्ट फाइल में फ़ाइल का इन्फॉर्मेशन भी देना है तो वो भी हम टिक कर देंगे। अगर हमको रजिस्ट्रेशन मार्क्स भी दिखाने हैं तो वो भी हम यहाँ पे टिक कर देंगे, ठीक है। बट रजिस्ट्रेशन मार्क हम यहाँ पे नहीं एक्सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो सी टी पी प्लेट बना रहे हैं वो लोग अपने रजिस्ट्रेशन मार्क लगाते हैं, अपनी मशीन के हिसाब से लगाते हैं, ठीक है। तो वो हम यहाँ पे नहीं लगा रहे हैं, बट अगर आपको लगाना है तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप लगा सकते हो। मैं लगा करके आपको दिखा देता हूँ कि एक्चुअली कैसा दिखेगा। मैं यहाँ से फाइल इन्फॉर्मेशन को भी ऑन कर देता हूँ और उसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं सिक्योरिटी के ऊपर। तो सिक्योरिटी का देखिए ऑप्शन क्या होता है कि जब हम अपनी फ़ाइल को एक्सपोर्ट करते हैं तो यहाँ पे हम पासवर्ड का ऑप्शन दे सकते हैं, जो कि अभी डीएक्टिवेट होकर के आ रहा है, क्योंकि जिस सेटिंग पे हम अपनी फ़ाइल को एक्सपोर्ट कर रहे हैं सी एम वाई के के लिए, उस सेटिंग के ऊपर ये पासवर्ड का जो ये ऑप्शन है ये कॉम्पिटेबल नहीं है, ठीक है। तो अभी तो हम यहाँ पे पासवर्ड सेट नहीं कर सकते, बट अभी दो मिनट रुको, मैं इस फाइल को एक्सपोर्ट करके आपको दिखा दूँ, फिर मैं आपको पासवर्ड वाला ऑप्शन भी दिखा दूंगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ से कर देते हैं ओके और यहाँ पे दे देते हैं फाइल नेम। तो मैंने यहाँ से अपनी फाइल नेम दे दिया है माई डिज़ाइन, ठीक है। और हम यहाँ से कर देते हैं सेव। जैसे ही सेव करेंगे, देखिए मेरी यहाँ पे फाइल एक्सपोर्ट हो रही है, फाइल एक्सपोर्ट भी हो चुकी है बहुत जल्दी से। और अभी मैं जा रहा हूँ अपने फाइल को मिनिमाइज़ करके, ये देखिए मेरे पास यहाँ पे मेरी पीडीएफ आ गई है। अब इस पीडीएफ को हम जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको सभी कुछ देखने को मिल जाएगा। पहली बात तो मेरा यहाँ पे ये पूरा फाइल आ रहा है, ये देखिए मैं इसको जूम कर रहा हूँ यहाँ पे ताकि आपको दिखा सकूँ, मैंने जूम कर दिया है। ये देखिए यहाँ पे ये क्रॉप मार्क्स आ रहे हैं कि ये जो आपका मार्क लगा हुआ है कि यहाँ से हम अपनी डिज़ाइन को कट करेंगे। तो जो भी मेरा कटिंग का बंदा होगा, जो भी मशीन पे कटिंग कर रहा होगा, उसको ये मार्क दिखाई दे रहा है, तो वो यहाँ से कटिंग कर सकता है और यहाँ से भी कटिंग को कर सकता है। ये जो आपको यहाँ पे जो ब्लैंक एरिया मिल रहा है, यहाँ पे मिल रहा है, यहाँ पे मिल रहा है, ये चारों ओर आपको मिल रहा होगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे भी आपको मिल रहा है राइट साइड में, और बॉटम साइड में भी आपको देखिए यहाँ पे मिल रहा है। ये एरिया जो मेरा है वो ब्लीड एरिया का है, जो कि मैंने वहाँ पे 0.5 का दिया हुआ था।
और सबसे नीचे मैं आपको दिखा दूं, इसको मैं नीचे मूव कर रहा हूं अपनी फ़ाइल को, तो यहाँ पे देखिए ये हमारी आ रही है फाइल इन्फॉर्मेशन। चूँकि मैंने वहाँ पे फाइल इन्फॉर्मेशन को टिक किया हुआ था इसलिए यहाँ पर ये फाइल इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है, अदरवाइज़ ये नहीं शो करता। और उसके बाद में हमने टिक किया था रजिस्ट्रेशन मार्क्स, तो यहाँ पे देखिए ये जो आपको जो ब्लैक ब्लैक डॉट से दिख रहे हैं चारों ओर, ये हमारे रजिस्ट्रेशन मार्क्स हैं, ठीक है। तो वो हमको यहाँ पर डिस्प्ले हो रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम सी एम वाई के के लिए अपनी फ़ाइल को एक्सपोर्ट कर सकते हैं और अपनी फ़ाइल को भेज सकते हैं प्रिंटिंग के लिए। आ, अब बात कर लेते हैं कि अगर हमको फ़ाइल को भेजना हो वेब के लिए, ठीक है। तो मैंने देखिए आपको यहाँ बता दिया है प्रिंटिंग के लिए कैसे हम फाइल बनाते हैं, इमेजेस को हम किस तरह से कंप्रेस करते हैं वो भी मैंने आपको बताया हुआ था कि वहाँ से हम स्लाइडर के थ्रू अपनी इमेजेस को कि जितना चाहें उतना परसेंटेज कम कर सकते हैं। और फॉन्ट के लिए मैंने आपको बता दिया है कि अगर फॉन्ट मिसिंग हो रहा है तो उसको हम कर्व कर देंगे तो फॉन्ट मिसिंग नहीं होगा, तो वो मेरा फॉन्ट का जो मेरा इशू था वो भी रिजॉल्व हो चुका है। अब आ जाती है बात कि इसको हम वेब के लिए कैसे भेजेंगे और इस पर हम प्रोटेक्शन कैसे लगाएंगे। तो मान लीजिए मेरे पास यही जो फाइल मेरे पास ओपन है, मैं इसी को भेज रहा हूँ। तो मैंने इसको यहाँ से वापस से एक्सपोर्ट किया और इसको हमने एक नाम दे दिया फॉर, फॉर वेब, और यहाँ से पीडीएफ सिलेक्टेड है। हम सेटिंग में गए और यहाँ से हम चाहें तो बिना किसी भी सेटिंग को छेड़े अपनी पीडीएफ बना सकते हैं, चूँकि मुझे वो वेब के लिए बनानी है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको डिफ़ॉल्ट जो मेरे पास सेटिंग आ रही है उसको हम वही रहने देते हैं। और यहाँ से कलर प्रोफाइल मेरा आरजीबी लिख करके आ रहा है तो मेरा आरजीबी ही रहेगा, अगर नहीं आ रहा है तो फिर आप आरजीबी कर लोगे। और यहाँ से जो हमारा जो इमेज का साइज़ है ये हम घटा सकते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मुझे नेट के ऊपर जो फाइल अपलोड करते हैं उसका साइज़ हमें कम रखना पड़ता है ताकि जिनके पास अच्छा स्पीड नहीं है नेट का वो भी ओपन हो जाए। तो इसको हम यहाँ पे कर लेते हैं फिफ्टी परसेंट, ठीक है। और यहाँ पे इन सब चीज़ों को हमें ज़रूरत नहीं है तो ये चीज़ें हम यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आ जाते हैं सिक्योरिटी में। तो यहाँ पे देखिए अभी कॉम्पेटेबल नहीं दिखा रहा है, उसके लिए हम जाते हैं वापस से यहाँ जनरल में और यहाँ से हम चूज़ कर लेते हैं अचीविंग आरजीबी या वेब। तो अगर आपको वेब के लिए बनाना है तो यहाँ से आप फिर आप वेब भी चूज़ कर सकते हो। आप वेब चूज़ कर लो, उसके बाद आप सिक्योरिटी में आ जाओ तो यहाँ पे देखिए आपको ये ऑप्शन शो हो गए हैं। अब यहाँ से हम लगा देते हैं ओपन पासवर्ड। ओपन पासवर्ड क्या होता है कि जब फाइल पे आप डबल क्लिक करोगे, जो फाइल ओपन होने के लिए जो आपसे पासवर्ड पूछेगी वो है ओपन पासवर्ड। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड दे देता हूँ वन टू थ्री और उसको रिपीट कर देता हूँ कंफर्म के लिए वापस से वन टू थ्री, ठीक है। उसके बाद आती है परमिशन की बात। परमिशन में भी अगर हमको पासवर्ड देना है कि ये फाइल ओपन तो हो जाए बट उसके ऊपर कोई वो एडिटिंग ना कर पाए, कुछ ना कर सके, तो उसके लिए भी हम यहाँ पे पासवर्ड दे सकते हैं। तो ये पासवर्ड अगर वहाँ पे एडिटिंग के समय दी जाएगी तो ही वो एडिटिंग होगी, अदरवाइज एडिटिंग नहीं होगी। तो ये पासवर्ड आप इससे अलग दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड दे रहा हूँ ट्रिपल ए और कंफर्म करने के लिए भी दे रहा हूँ ट्रिपल ए, ठीक है। तो अब इसको मैं ओके कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ से सेव कर देता हूँ। मेरी फाइल एक्सपोर्ट हो चुकी है। डेस्कटॉप पे देखिए मैं आता हूँ, यहाँ पे मेरी फाइल भी आ गई है। इसको हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब हमसे पूछ रहा है ओपन करने के लिए पासवर्ड। ओपन करने के लिए मैंने पासवर्ड क्या दिया था, वन टू थ्री। जैसे ओके करेंगे देखिए मेरी फाइल ओपन हो चुकी है। यहाँ पे देखिए जो मेरी पिक्चर लगी हुई थी वो देखिए थोड़ी सी ब्लर्ड होके आ रही है, क्योंकि मैंने वहाँ पे जो अपना इमेज का कंप्रेशन था उसको फिफ्टी परसेंट कर दिया था, ठीक है, इसलिए यहाँ पे थोड़ी सी ब्लर्ड आ रही है। अगर इसको हम हंड्रेड परसेंट रखते तो फिर ये ब्लर्ड नहीं आती, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम अपनी फाइल पीडीएफ को बना सकते हैं अगर हमको वो वेब के लिए इस्तेमाल करनी है। तो ये थी आज की वीडियो हमारी कि हम किस तरीके से अपनी पीडीएफ को एक्सपोर्ट करते हैं अपने CorelDRAW के थ्रू। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ नया सीखा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कंजूसी मत करना, और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि ये जो इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है जो कि मैं आपको देना चाह रहा हूँ वो आप तक पहुँच सकें और आपको नोटिफिकेशन मिल सके मेरी नई वीडियोस का। तो फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ में। Till then good bye.